नमस्कार दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे revival of natural law school. Revival यानी कि पुनर्जागरण। तो जब Natural Law की जो फिलॉसफी थी, ये फिलॉसफी दोबारा से जागृत होती है, जब ये फिलॉसफी दोबारा से एग्जिस्टेंस में आती है और इसके ऊपर दोबारा से एम्फेसिस किया जाने लगता है, Juris इसे मानने लगते हैं इस फिलॉसफी को, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम revival of natural law school के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अब बेसिकली अगर इसका ओवरव्यू देखें तो होता क्या है कि एक टाइम पीरियड था 1945 से पहले का, ठीक है, या हम कह सकते हैं ये जो एटीन नाइनटीन सेंचुरी का टाइम पीरियड था, उस टाइम पीरियड से पहले का टाइम, वो टाइम पीरियड और उस टाइम पीरियड के बाद का टाइम, ये सारी फिलॉसफीज जो है वो इन तीन टाइम पीरियड्स के अकॉर्डिंग है। जो पहले फिलॉसफी थी, जो एटीन नाइनटीन सेंचुरी, यानी कि जब रिवाइवल ऑफ साइंट रिवाइवल सॉरी जिस टाइम पे साइंटिफिक रेवोल्यूशन नहीं आया था, साइंटिफिक थॉट एक्सपेंड नहीं हुआ था, और जिस टाइम के ऊपर लोग पॉजिटिविज्म के ऊपर ध्यान देना शुरू नहीं किए, शुरू किए थे, उस टाइम पीरियड से पहले का जो समय है, उस समय पर जो फिलॉसफी ज़्यादा प्रेवलेंट थी वो थी Natural Law की फिलॉसफी। जिस टाइम पर साइंटिफिक डेवलपमेंट हुआ, पॉजिटिविस्ट थॉट आए, उसके बाद ऑगस्ट कॉम्ते, उसके बाद और भी जो अलग-अलग टाइप, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, साइंटिफिक रेवोल्यूशन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, जब एक सोसाइटी के अंदर चेंज आया, एक साइंटिफिक आउटलुक आया, तो उस टाइम के ऊपर एनालिटिकल पॉजिटिविज्म की फिलॉसफी को फॉलो किया जाने लगा। लेकिन इस टाइम पीरियड के बाद, और स्पेसिफिकली अगर मैं कहूँ तो 1945 के टाइम पीरियड के बाद दोबारा फिर से Natural Law की फिलॉसफी रिवाइव हुई और जो कि बेस बनी सोशियोलॉजिकल स्कूल ऑफ Jurisprudence का, ठीक है। तो ये है revival of natural law school. अब हम इसके बारे में ही पढ़ने जा रहे हैं। तो हुआ क्या, ट्वेंटी सेंचुरी, ये वो टाइम पीरियड है जब revival of natural law theory दोबारा से हुई। अब इसके रीजंस क्या-क्या थे? तो पहला तो इसका रीजन था कि during the end of the nineteen century, ये जो नाइनटीन नाइनटीन सेंचुरी का जो एंड का टाइम है, इस समय पे हमने revival of natural law theory देखे mainly due to following these three reasons. पहला रीजन क्या था? It is a reaction against analytical positivism. It is a reaction against analytical positivism. Why it is a reaction? Question is why it is a reaction against analytical positivism. क्या ऐसे ड्रॉबैक्स थे एनालिटिकल पॉजिटिविज्म के जिसके कारण ये थ्योरी दोबारा से रिवाइव हुई? तो अगर हम एनालिटिकल पॉजिटिविज्म के अंदर देखें तो बेसिकली होता क्या है ना कि हर एक लॉ के, हर एक लॉ के या मैं कहूँ कि सोसाइटी के अंदर दो ऐसी चीज़ें होती हैं, दो ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि, जो कि सोसाइटी को गाइड करते हैं और इंडिविजुअल को भी गाइड करते हैं और साथ ही सोसाइटी और इंडिविजुअल को कंट्रोल भी करते हैं। वो दोनों फैक्टर्स कौन से होते हैं?
एक तो होता है लॉ और एक होती है मोरालिटी, ठीक है, एक होता है लॉ और एक होती है मोरालिटी। यहाँ पे लॉ मैं उस चीज़ को कह रहा हूँ जो कि साइंटिफिक लॉ है, मैन मेड लॉ है, ठीक है, ये दो चीज़ें होती हैं। तो Natural law की जो फिलॉसफी थी वो मोरालिटी को ज़्यादा ऊपर रखती थी, यानी कि अगर मोरालिटी के अंदर और मैन मेड लॉ के अंदर में कभी भी कन्फ्लिक्ट आएगा तो मोरालिटी प्रिवेल करेगी, ये ये कहते थे। फिर आया एनालिटिकल पॉजिटिविज्म का टाइम, जिन्होंने लॉ और मोरालिटी को पूरी तरीके से सेपरेट कर दिया और इन्होंने कहा कि लॉ के अंदर मोरालिटी का कोई इस्तेमाल नहीं है। अब ये सबसे बड़ा कारण था एनालिटिकल पॉजिटिविज्म के गिरने का, उसके फेल होने का, उसके फेलियर का सबसे बड़ा कारण था। क्यों? क्योंकि अब इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से अगर हम ऑब्जर्व करें तो सोसाइटी के अंदर में बहुत बहुत ही बुरे इफेक्ट पड़े। जैसे जर्मनी के अंदर में हिटलर, उसके बाद में इटली के अंदर में मुसोलिनी और जापान के अंदर में जो वहाँ का राजा था। इन तीनों के तीनों, ये तीन कंट्री मैंने इसलिए ली है क्योंकि ये तीन कंट्री जो थी ये वर्ल्ड वॉर की, वर्ल्ड वॉर का सबसे जो मेन रीज़न था या रूट कॉज था वो यही तीन कंट्रीज थी, जिनके अंदर एक डिस्पोटिक, डिस्पोटिक सोवरन था, इसके अंदर राजा था और इन दोनों के, के अंदर तानाशाही थी, ठीक है। तो अब ये हुआ, अब ये तीनों के तीनों क्या थे, इनके हिसाब से ये भी बिल्कुल उसी फिलॉसफी को तो फॉलो करते थे, या हम कह सकते हैं कि हम इस फि-, वो एनालिटिकल स्कूल की फिलॉसफी की झलक इनके टाइप ऑफ रेन के अंदर में देख सकते हैं। Law is a command of sovereign जिसे हम कहते हैं, ठीक है। और यही तो तानाशाही के अंदर यही तो होता है। तानाशाही क्या होती है? Law is a command of sovereign, जिसके कारण क्या हुआ, और ये तीनों के तीनों अंपायर बिल्डअप करना चाहते थे, एक्सपेंशन करना चाहते थे अपने एम्पायर का, अपने, अपनी कंट्री का, ठीक है। तो ये चीज़ थी। तो अब क्या हुआ कि इससे हमें क्या मिला, वर्ल्ड वॉर टू, और वर्ल्ड वॉर टू के साथ में एक बहुत ही बड़ा डिजास्टर, एक बहुत बड़ी तबाही वो मिली हमको। तो इस कारण एक ये फेलियर है। दूसरा, और, और बे-, और इससे क्या पता चला कि जो हमारी सोसाइटी की जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को एनालिटिकल पॉजिटिविज्म की फिलॉसफी सॉल्व करने में फेल है। क्यों? क्योंकि ये मोरालिटी और लॉ दोनों को अलग-अलग करती है, जिस कारण सोसाइटी को बहुत सारे मॉरली बैड लॉज को फेस करना पड़ता है जो उनके सोवरन बनाकर देते हैं उनको। जैसे कि हिटलर ने किया था, बहुत सारे मॉरली बैड लॉज बनाए थे, जैसे कि, कि सारे के सारे ज्यूज को ख़त्म करना है, कोई भी हिटलर के खिलाफ बैकबाइटिंग करेगा तो उसे सीधा सजा मिलेगी या और मौत की सज़ा मिलेगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तो बहुत ही मॉरली बैड लॉज मिले। दूसरा, it realised that the abstract thinking was not complete futile. Abstract thinking किसको कह रहे हैं यहाँ पे? Natural law फिलोसफी को, कि Natural law फिलोसफी जो है जो कि एक एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, जिस मतलब जिसका कोई एब्स्ट्रैक्ट का मतलब जिसको कोई देख नहीं सकता, किसी तरीके का उसको बस उसे फील किया जा सकता है, कोई देख नहीं सकता है उसको, कोई छू नहीं सकता है, और कोई उसका रूप रंग नहीं है, कोई कंक्रीट चीज़ नहीं है वो, ना ही कोडिफाइड है, तो इसे इसलिए बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कहा है। तो ये जो Natural Law की फिलॉसफी जो है वो कंप्लीटली फ्यूटाइल नहीं है, कंप्लीटली अनप्रोडक्टिव नहीं है, ठीक है। अगर इसके अंदर मोरालिटी के फैक्टर को रखा गया है तो वो मोरालिटी का फैक्टर भी लॉ के अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो ये चीज़ है। तीसरा, आइडियोलॉजी ऑफ फासिज्म, जो मुसोलिनी की आइडियोलॉजी थी, also led to the revival of Natural Law theories. तो ये तीन रीजन है। और अगर मैं स्पेसिफिकली एक लाइन में कहूँ तो जो बेसिक रीजन था वो यही था कि it is a reaction against the analytical positivism. Okay, तो ये चीज था। ये तीन हमने पढ़े reason revival of Natural Law theory के। अब देखते हैं कि कौन-कौन से कॉन्सेप्ट इस Natural Law theory के रिवाइवल का जो, की जो फिलॉसफी है या जो कॉन्सेप्ट है उसके अंदर हमें डिस्कस करने हैं। तो पहला तो हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस करना है concept of just law. Just यानी कि जस्टिस जिसे हम कहते हैं, तो कॉन्सेप्ट ऑफ जस्ट लॉ। अब ये जो कॉन्सेप्ट है जस्ट लॉ का, ये स्टेमर ने दिया था, स्टेमर। ओके, ये नाम याद रखना है, Stemmer. Stemmer gave the concept of just law. अब ये जस्ट लॉ का कॉन्सेप्ट कहता क्या है? तो इस जस्ट लॉ के कॉन्सेप्ट के हिसाब से जो लॉ का पर्पस है, जो लॉ का पर्पस है is not to protect the will of one person. किसी एक पर्सन के विल को, उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना नहीं है, but, but to unify the purpose of all individuals in the society. They should bring harmony between individuals and community by making just law based on principle of morality. तो ये कॉन्सेप्ट ऑफ जस्ट लॉ क्या बोलता है कि लॉ का पर्पस ये नहीं है कि वो किसी एक आदमी के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करे या किसी एक ग्रुप के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करे। लॉ का पर्पस ये है कि ये पूरी सोसाइटी के इंटरेस्ट को यूनिफाई करे और उसे सेटिस्फाई करने की कोशिश करे और सोसाइटी के अंदर में हार्मनी लेकर आए, लोगों के बीच में भी और लोगों और सोसाइटी के बीच में भी हार्मनी पैदा करे। ठीक है, ये चीज़ है इसका जस्ट ये लॉ का पर्पस। और ये कैसे होगा? By using principle of morality. Okay, next है फिलॉसफी ऑफ हार्ट। तो हार्ट की इसमें जो हम पर्टिकुलर फिलॉसफी जो हम पढ़ेंगे वो है कोर एंड पेनुम्ब्रल की, पेनुम्ब्रल की फिलॉसफी। अब कोर एंड पेनुम्ब्रल की फिलॉसफी क्या बोलती है कि जो ये अर्थ है उसके दो हिस्से होते हैं, एक तो कोर होता है और एक पेनुम्ब्रल होता है। जो कोर का एरिया होता है वो बहुत हार्ड होता है और पेनुम्ब्रल जो होता है वो कंपैरेटिवली सॉफ्ट एरिया होता है। ठीक है, तो इसी तरीके से जो लॉ है उस लॉ के भी दो पार्ट हैं, एक जो कि हार्ड लॉ है, जिसे हम कह सकते हैं क्रिमिनल लॉ, जिसके अंदर कोर्ट की या जज की डिस्क्रिशन नहीं चलती है, जो रूल है वो वैसा ही लगना चाहिए। और दूसरा हम पढ़ते हैं पेनम्ब्रल, जो कि सॉफ्ट है, फ्लेक्सिबल है, जिसके अंदर जो जज है वो अपनी डिस्क्रिशन को यूज कर सकता है। ओके, तो अब ये देखें तो हर्ट भी कहीं ना कहीं उसने अप्रूवल दे दिया था मिनिमम कंटेंट ऑफ लॉ का, minimum content of natural law का, जब उसने कहा कि लॉ का एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है, एक सॉफ्ट पोर्शन होता है जिसके अंदर जज का डिस्क्रिशन चल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर कहीं लिखा हो कि इस पार्क के अंदर व्हीकल्स अलाउड नहीं है, अब कोई आदमी अगर साइकिल लेके जाता है तो वहाँ पे तो लॉ के हिसाब से क्या लिखा है, कोई भी व्हीकल अलाउड नहीं है, और साइकिल भी एक व्हीकल है। तो अब इस मामले में ये चीज़ देखा जाएगा कि साइकिल को ले जाना उसमें अलाउड है कि नहीं। अगर तो उसे व्हीकल मान के चलते हैं तो उसे अलाउड करना पड़ेगा, और अगर नहीं मान के चलते हैं तो ये जज के डिस्क्रिशन के ऊपर टोटली डिपेंड करता है। मतलब ये जज डिसाइड करेगा कि व्हीकल उसमें लेकर जाना है, व्हीकल सॉरी बाईसाइकिल उसके अंदर लेकर जाना है कि नहीं जाना है। लेकिन अगर बाईसाइकिल के अलावा कोई भी मोटर व्हीकल होगा तो वहाँ पे तो डायरेक्टली क्या लगेगा, जो भी लॉ दिया हुआ है कि वो प्रोहिबिटेड है तो जितना चार्ज है उसमें उतना चार्ज आपको पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या आता है, डिस्क्रिशन ऑफ जज ये आता है। और डिस्क्रिशन ऑफ जज जहाँ पे भी रैशनैलिटी डिस्क्रिशन की बात आ जाती है वो Natural law के अंदर आ जाएगा, which means every common law या legal system must satisfy some moral requirements. हर एक लीगल सिस्टम को कुछ ना कुछ मॉरल रिक्वायरमेंट्स जो होती है उन्हें सेटिस्फाई करना पड़ता है। ये थी फिलोसफी ऑफ हर्ट। नेक्स्ट है कॉन्सेप्ट ऑफ फुलर। अब फुलर ने बेसिकली किस चीज़ की बात की थी ना, फुलर ने दो चीज़ें बताई, एक तो इनर मोरालिटी ऑफ लॉ क्या होता है, ओके, और दूसरा उसने बताया कि एक वैलिड लॉ के कंडीशंस क्या-क्या होते हैं। तो पहला तो है inner morality of law. Inner morality of law किसको बोलते हैं, यानी कि लॉ जो है वो should be governed by moral consciousness. Law जो है एक मॉरल कॉन्शियसनेस से गवर्न होना चाहिए, और वो मॉरल कॉन्शियसनेस क्या होना चाहिए, वो दोनों के मॉरल कॉन्शियसनेस होने चाहिए, एक जो लॉ बना रहा है और दूसरा जिसके ऊपर लॉ अप्लाई होना है, यानी कि लॉ मेकर और लॉ और इंडिविजुअल इन द सोसाइटी, इन दोनों के मॉरल कॉन्शियसनेस को सेटिस्फाई करता हुआ होना चाहिए लॉ। और इसी को हम क्या बोलेंगे, वैलिड लॉ, वैलिड लॉ या जस्ट लॉ हम इसी को बोलेंगे। और इस वैलिड लॉ के कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं, जैसे कि ये लॉ जो हैं वो कोडिफाइड होने चाहिए, दूसरा पब्लिश्ड होने चाहिए ताकि सबको पता हो, कोडिफाइड होने चाहिए ताकि एक ऑब्जेक्टिविटी आ सके, पब्लिश्ड होने चाहिए ताकि सबको पता हो, सिंपल होने चाहिए ताकि हर कोई उसे अंडरस्टैंड कर सके। It should not have retrospective effect. Retrospective effect यानी कि लॉ ये नहीं देख के चलना चाहिए कि लॉ ऐसा नहीं होना चाहिए कि सोसाइटी पीछे की ओर जाए, या लॉ ऐसा नहीं होना चाहिए कि सोसाइटी के पीछे की घटनाओं को लेकर के ज़्यादा एम्फेसिस करे, ना कि सोसाइटी के फ्यूचर को लेकर के, ठीक है। तो लॉ शुड बी प्रोस्पेक्टिव, जो कि फ्यूचर को देखे कि फ्यूचर में क्या इवेंट होंगे, फ्यूचर में क्या इफेक्ट होंगे इसके, कहीं आज किसी लॉ के मिस होने से फ्यूचर में इसका बुरा असर तो नहीं पड़ेगा, ऐसी चीज़ें। No two law should be contradictory to each other, no two law should be contradictory to each other. Next है law should not require the conduct of individual beyond practical limit, कि मतलब लॉ ऐसा नहीं होना चाहिए कि, कि इंडिविजुअल उसे फॉलो ही ना कर सके, है ना। जैसे कि अगर ऐसा, ऐसा लॉ बन जाए कि भाई, अ, अगर आप, अगर आप, अ, ट्रैफिक रूल को वायलेट करते हो तो आपको 1 लाख का चालान होगा, 5 लाख का चालान होगा, जिसे इंडिविजुअल फॉलो ही ना कर पाए। Law should not change frequently, law में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए ताकि सोसाइटी के अंदर भी एक कंसिस्टेंसी रहे, एक, एक सोसाइटी कांस्टेंट तरीके से कंसिस्टेंसी के साथ में ग्रो कर सके। और last, there should not be any difference between laws made and laws administer, यानी कि जिस तरीके से लॉ बनाए गए हैं, जिस पर्पस के लिए लॉ बनाए गए हैं, लॉ उसी तरीके से एडमिनिस्टर भी होने चाहिए, ठीक है, वो चीज़ है। अब ये जो Natural Law की फिलॉसफी है, इसने ही बेसिकली सोशियोलॉजिकल थॉट जो है उसका बेस रखा। तो दोनों थॉट एक तरीके से सिमिलर से ही है, ठीक है। अब हमारे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी हम काफ़ी जगह रेफरेंस हम देख सकते हैं, जहाँ पे हम ज-, जो Natural Law के जो की जो फिलॉसफी है उससे डिराइव होता है या उससे जो वेरीफाई होता है, ठीक है। जैसे कि, अ, जो हम पार्ट 3 और पार्ट 4 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन देखें, यानी कि कुछ नेचुरल राइट्स होने चाहिए लोगों के, फंडामेंटल राइट्स होने चाहिए लोगों के, कुछ ड्यूटीज़ होनी चाहिए लोगों की, ये सब चीज़ें हो गई, ओके। अ, उसके बाद में लोगों के पास फ्रीडम ऑफ स्पीच होना चाहिए, एक्सप्रेशन होना चाहिए, freedom of speech and expression होना चाहिए, freedom of, freedom to belief होना चाहिए, है ना, ये सब चीज़ें। उसके बाद हम अगर अपना बेसिक स्ट्रक्चर थ्योरी देखें, जो, जो कहता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो चेंज नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि ये, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी आत्मा है, है ना, ये सब चीज़ें हो गई। उसके बाद और भी हम काफ़ी सारे रेफरेंस देख सकते हैं, जैसे कि, अ, नो जज शैल बी, नो, नो जज shall preside over, uh, for his, for his own case, ठीक है, कोई भी जज अपने केस को खुद से नहीं प्रिसाइड करेगा, है ना, ये सब चीज़ें हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जिनको हम देख सकते हैं कि ये Natural Law के थ्योरी से डिराइ-, से वेरीफाइड है, ओके। और कुछ केसेस भी हैं, Kesavananda Bharati versus state of Kerala और Maneka Gandhi versus union of India, जिनकी जजमेंट्स में हम देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें Natural Law theory से प्रेरित हैं, उनसे डिराइव हुई हुई हैं, ओके।
तो ये था अपना आज का concept revival of natural law philosophy. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और हमारे Instagram handle it's underscore Meraki underscore zero seven को फॉलो करना ना भूलें। Thank you and have a nice day.